दोस्तों आपका स्वागत है और के टेकनिकल में आज की वीडियो में हम आपको बताने वाली हैं यदि आपके वार्टसाप का कोई फोटो वीडियो भेजता है आप उसे डाउनलोड करते हैं लेकिन वो खल वार्टसाप पर दिखाता है आपके गैलरी में नहीं सो होता है जैस इमने कोई जो फोटो में डाउनलोड किया है यहाँ पर नहीं सो रहा है तो आईए बताते हैं कि इस प्राबलम को आप कैसे सही कर सकते हैं दोस्तों तो यह दि दोस्तों वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक करें चैनल को ज़रू सब्क्राइब कर दीजेगा आई आई आपको बताते हैं सेटिंग क्या करनी है तो इसके लिए दोस्तों आपको अपने ही वारसाम में ही जाना है वारसाम में जाने के बाद आपको चैट वाले आप्शन में आना है चैट वाले option में आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर 3.1 option सो हो रहा है 3.1 option में जाना है जाने के बाद आपको setting का option सो हो रहा है तो setting वाले option पर आपको यहाँ पर click कर देना है click करने के बाद आपको account के नीचे chat का option सो हो रहा है चैट वाले option में आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक options हो रहा है media visibility का options हो रहा है तो इस वाले option को यदि आप enable कर देंगे तो आपके वार जो कोई भी आपको photo video जो भेजेगा वो आपके गलीर में save होने लगेगा आईए आपको देखाते हैं proof के साथ जैसे यहाँ पर देखिए इस photo का भी हमें आज इस photo का हमें आज से download करते हैं तो देखिए हमारे gallery में save हो जाएगा दोस्तों तो आईए आपको देखाते हैं कैसे होता तो आईए इसके लिए हम अपने file manager को आपर open करते हैं आप gallery में भी जा सकते हैं कोई भी जा सकते हैं folder में तो देखिए आपर file manager को open किया आपने whatsapp को यह आपर refresh कर दिया refresh करने के बाद देखिए हमने वार्षाफ बले a горis make चल जाते हैं वार्षाफ बले a горis ame आने के बाद आप देख सकते हैं पर फोटो सो होनी लगा तो ऐसे यह यह आपके बाद में फोटो बीडियो नहीं आ रहा है तो ऐसे ही आप शही कर सकते हैं दोस्तों इस वीडियो अच्छे लगिए तो वीडiयो को लाइक कर के चैनल को सब्क्राइब कर लिजेगा क्यों कि मैं से टेक्नालिशल वीडियो आपकी ली बनाते राता हूं धन्यमाद दोस्तों